वान खेड़े में सम्मान समहारों के बाद खूब नाचे रोहित और विराट और बाकी खिलालियों ने भी किया जमकर डांस T20 विसकप 2024 की चैंपियन बनने के बाद भारता टीम का दिली और फिर मुंबई में जोरदार स्वागत हुआ विक्टरी परेट के बाद भारता टीम सीधे वान कीड़े इस्टेडियम पहुची यहां टीम को 125 करोड रुप्रे का चेक थमाया गया इस इनाम की गोश्णा बी सी सी आई सचिव जैसा ने विसकप जीतने के एक दिन बाद ही कर दी थी अब पूरी टीम को इसका चेक सौप दिया गया है समारों के बाद भारता खिलालियों ने इस्टेडियम में लेफ ओप ओनर लिया और फैंस का आवार दिताया इतना ही नहीं आखिर में भारता खिलालियों ने इस्टेडियम में जमका डांस किया इस दोरान विराट कोली और रोहिस सर्मा भी स्टेडियम में बजराई गानों पर डांस करते नदर दीखे लेप आप ओनर लेते हुए बाहरते खिलालियों ने ओटोग्राफ की हुई गेंदों को फैंस को दी खिलालियों ने गेंद दर्सक दीरगा में फैकी हलाकि सबसे बड़ी अपल तब थोड़ी देर बाद आया जब टीम को लेप ओप ओनर में लीड कर रहे विराट कोली और रोहिस सर्मा अचानक इस्टेडियम में बजरे ही धुन पर नाचने लगे इसके बाद पूरी टीम ने इन दोनों को जोइन किया इसका वीडियो भी सामने आया है रोहिस सर्मा की अंगवाई वाली टीम ने मरीन डिराइब से ओपन बस प्रेट की सुरुवात की बड़ी संक्या में फैंस बारत की सफलता की दुन पर जोम उठे और टीटवन्टी विसकफ बिजेता टीम के आगमन का जसन मनाया क्योंकि बस उनके पास से गुजर रही थी भारत किर्किट कंट्रोर बोड बी सी सी आई के सचीव जैसा और उपाध्यक चराजीव सुकला भी जसन में सामिल हुए और बस में खिलाडियों के साथ भी देखे गई व्राट कोली कुलदीप यादव और हुजबेंदर चैल ने अपने कंधों पर भारत दोच को अपने कंधों पर उठाया क्योंकि उन्होंने अपनी 11 साल लंबी ICC ट्रोफी का सुगा खतम कर जीत करसन मनाया रोईत को जसिन के दोरान राहूल द्रैविट और बल्लेवास सूजय कुमार यादव के साथ मस्ती करते हुए देखा गया टीम इंडिया के आने से पहले मुंबई पर किर्किट का वुखार चा गया था योकि टीम इंडिया की विजय परेड देखने के लिए पिरसंसक पहले से ही बड़ी संक्याम उमर पड़े थे अपने पसिंद्जा खिलाड़ी की एक जलक पाने के लिए उनकी आखे नम थी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वैल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक के बटन पर किलिक करना ना भूलें चोंकि हम इस चैनल पर किरकेट से जुड़ी अपडेट लगाता है